आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बैनर्जी। देश भर में 18 वर्ष से अधिक आयु के सभी लोगों के लिए सरकारी केंद्रों पर निःशुल्क टीकाकरण अभियान चलाया जा रहा है। आपसे अपील है कि कोविड रोधी टीका जरूर लगवाएं। कोरोना महामारी के प्रति कोई भी लापरवाही न बरतें। जब तक आवश्यक न हो घर से बाहर न निकलें और इन आसान उपायों का पालन करें। मास्क लगाएं, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, बार बार हाथ धोएं और साफ सफाई रखें और टीका जरूर लगवाएं। कोविड से संबंधित जानकारी और मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन कार्यरत है। इसका नंबर है शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह और एक शून्य सात पांच। अब मुख्य समाचार। जापान के टोक्यो में खेलों के महाकुंभ ओलंपिक का आज शाम औपचारिक उद्घाटन होगा। उद्घाटन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक महिला मुक्केबाज मैरी कॉम और हॉकी टीम के कप्तान मनप्रीत सिंह होंगे। कल दस लाख पैंतालीस हजार छह सौ इकसठ लोगों को वैक्सीन लगाकर मध्यप्रदेश फिर देश में अव्वल रहा। और महत्वपूर्ण सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स ने डिजिटल मीडिया आचार संहिता का पालन शुरू किया। अब समाचार विस्तार से। ओलंपिक खेलों का उद्घाटन आज जापान की राजधानी टोक्यो में पारंपरिक और औपचारिक रूप से किया जाएगा। भारतीय समयानुसार ये उद्घाटन समारोह शाम साढ़े चार बजे से शुरू होगा। इस बार ओलंपिक का शुभांकर है मिराई तोवा। टोक्यो में नवनिर्मित नेशनल स्टेडियम में आयोजित होने वाले इस उद्घाटन समारोह का आयोजन कोविड महामारी के कारण सादगी के साथ किया जाएगा। इस समारोह में जापान के सौंदर्य और संस्कृति को दर्शाया जाएगा। कोविड महामारी के कारण ये समारोह और खेल स्पर्धाएं बिना दर्शकों के आयोजित की जाएंगी। टोक्यो ओलंपिक में बयालीस खेल स्थानों पर तैंतीस खेल स्पर्धाएं आयोजित की जाएंगी, जिसमें दो सौ छह देशों के ग्यारह हजार खिलाड़ी भाग लेंगे। टोक्यो खेल गांव में इक्कीस आवासीय टॉवर बनाए गए हैं, जिनमें छब्बीस हजार से ज्यादा बिस्तरों की व्यवस्था की गई है। ओलंपिक के इतिहास में ये पहली बार होगा जब कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जित ईंधन का इस्तेमाल नहीं होगा। टोक्यो में खिलाड़ियों को दिए जाने वाले पदकों को लगभग पांच हजार छोटे इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों से तैयार किया गया है। खेलों के इस महाकुंभ में भारत के एक सौ सत्ताईस खिलाड़ी भाग ले रहे हैं, जिनमें इकहत्तर पुरुष और छप्पन महिलाएं शामिल हैं। भारत की ओर से महिला मुक्केबाज मैरी कॉम और हॉकी टीम के कप्तान मनप्रीत सिंह उद्घाटन समारोह में भारत के ध्वजवाहक होंगे। इस बार टोक्यो में चार नए खेलों को शामिल किया गया है, जिनमें स्केटबोर्ड, सर्फिंग, स्पोर्ट्स क्लाइंबिंग और कराटे शामिल है। इस बार बेसबॉल और सॉफ्टबॉल की वापसी हुई है। ओलंपिक खेलों का समापन समारोह आठ अगस्त को नेशनल स्टेडियम से ही होगा।
केंद्रीय मंत्री और वरिष्ठ भाजपा नेता अनुराग ठाकुर ने कहा है कि भाजपा युवा मोर्चा ने बड़ी संख्या में चीयर फॉर INDIA अभियान में भाग लेने के लिए देश के युवाओं को प्रोत्साहित करने के लिए एक अभियान शुरू किया है। देश भर में ये अभियान तेईस जुलाई से आठ अगस्त तक चलाया जाएगा। इस बारे में कल एक पोर्टल की शुरुआत भी की गई। देश के युवा इस पोर्टल पर सोलह अलग अलग गतिविधियों के लिए अपना नामांकन करा सकते हैं। देश में कोविड टीकाकरण के अंतर्गत अभी तक कुल मिलाकर बयालीस करोड़ से अधिक टीके लगाए जा चुके हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि कल अड़तालीस लाख छियासी हजार वैक्सीन की डोज दी गई। पिछले महीने की इक्कीस तारीख से शुरू हुए कोविड नाइन्टीन टीकाकरण के नए चरण के अंतर्गत सभी को निःशुल्क टीके लगाए जा रहे हैं। कल अट्ठारह से चवालीस वर्ष के आयु समूह के तेईस लाख से अधिक लोगों को वैक्सीन की पहली और दो लाख से अधिक लोगों को दूसरी डोज दी गई। कोविड टीकाकरण के तीसरे चरण में अभी तक देश भर में अट्ठारह से चवालीस वर्ष के आयु समूह में तेरह करोड़ उनतीस लाख से अधिक लोगों को टीके की पहली डोज दी गई है, जबकि पचपन लाख से अधिक लोगों ने दूसरा टीका लगवाया है। तीन राज्यों मध्यप्रदेश, महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश में अट्ठारह से चवालीस वर्ष के आयु समूह में कुल मिलाकर एक करोड़ से अधिक टीके लगाए जा चुके हैं। टीकाकरण महाअभियान के तहत कल 22 जुलाई को दस लाख पैंतालीस हजार छह सौ इकसठ लोगों को वैक्सीन लगाकर मध्यप्रदेश कल फिर देश में अव्वल रहा। रिपोर्ट के अनुसार कल पूरे देश में हुए वैक्सीनेशन में से सर्वाधिक वैक्सीनेशन मध्यप्रदेश में किया गया। उधर प्रदेश में कल गुरुवार को कोरोना के मात्र सत्रह नए प्रकरण आए हैं। पॉजिटिविटी दर शून्य दशमलव शून्य दो प्रतिशत है। आज सत्रह रोगी स्वस्थ हुए, कल स्वस्थ हुए थे, कल इन्हें डिस्चार्ज किया गया और छिहत्तर हजार तीन सौ चौदह कोरोना टेस्ट किए गए। कोरोना संक्रमण के नए प्रकरणों में भोपाल में तीन, इंदौर में सात, जबलपुर में दो, बालाघाट, खरगोन, मुरैना, राजगढ़ और शिवपुरी में एक एक नया प्रकरण आया है।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएं, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। Facebook, Google, Twitter, LinkedIn, WhatsApp और अन्य महत्वपूर्ण सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एसएसएमआई ने नए IT दिशा निर्देशों और डिजिटल मीडिया आचार संहिता का पालन करते हुए भारत में मुख्य अनुपालन अधिकारी, नोडल संपर्क अधिकारी और स्थानीय शिकायत निवारण अधिकारी नियुक्त कर दिए हैं। उन्होंने नए नियमों के तहत अनिवार्य रूप से मासिक अनुपालन रिपोर्ट प्रकाशित करना भी शुरू कर दिया है।
ये जानकारी कल राज्यसभा में इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने एक प्रश्न के लिखित उत्तर में दी। उन्होंने कहा कि नए नियमों के लागू होने के बाद भी ट्विटर नियमों का पालन नहीं कर रहा था, लेकिन बाद में उसने मुख्य अनुपालन अधिकारी और एक स्थानीय शिकायत निवारण अधिकारी को आकस्मिक व्यवस्था के रूप में नियुक्त किया। ट्विटर ने मंत्रालय को भारत में अपना संपर्क पता भी दिया है और जून दो हजार इक्कीस की अनुपालन रिपोर्ट भी प्रकाशित की है। राज्य सरकार ने कल प्रदेश की सहरिया, भारिया और बैगा समुदाय की महिलाओं के बैंक खातों में अनुदान राशि स्थानांतरित की। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने वर्चुअल माध्यम से दो दशमलव दो चार लाख से ज्यादा महिलाओं के खाते में बाईस दशमलव चार शून्य करोड़ रुपए ट्रांसफर किए। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि ये जनजातियाँ सामाजिक, शैक्षणिक और आर्थिक दृष्टि से पिछड़ी हुई हैं। उन्होंने बताया कि इन जनजातियों की महिलाओं में पोषण की स्थिति सुधारने के लिए आहार अनुदान योजना शुरू की गई है, जिसमें हर महीने एक एक हजार रुपए पोषण आहार के लिए दिए जाते हैं। सरकार ने देश में उन्नत किस्म के इस्पात के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए उत्पादन आधारित प्रोत्साहन योजना को मंजूरी दे दी है। केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में कल ये फैसला लिया गया। इस योजना पर अगले पांच साल में छह हजार तीन सौ बाईस करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। इसके तहत उत्पादन के आधार पर चार से बारह प्रतिशत तक की रियायत दी जाएगी। सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने नईदिल्ली में पत्रकारों को ये जानकारी दी। बात करेंगे मौसम की। लगभग एक पखवाड़े के बाद प्रदेश में मानसून फिर से सक्रिय हो गया है। पिछले 24 घंटों में प्रदेश के बड़े हिस्से में अच्छी बारिश हुई। विदिशा के सिरोंज में 10 इंच बारिश होने से बाढ़ जैसे हालात बन गए। कल रीवा, शहडोल, सागर, जबलपुर और होशंगाबाद संभागों में कहीं कहीं तेज बारिश हुई। वहीं भोपाल, इंदौर, उज्जैन, ग्वालियर, चंबल संभागों में भी बारिश दर्ज की गई। राजधानी भोपाल में आधी रात से बारिश शुरू हुई, जो कभी मध्यम और कभी तेज रही। गौरतलब है कि प्रदेश में मानसून ने दस्तक तो 15 जून के आसपास ही दे दी थी, लेकिन हवा के ऊपरी दबाव और बंगाल की खाड़ी में कम दबाव का क्षेत्र नहीं बनने के कारण बारिश में देरी हुई। मौसम विभाग के अनुसार अगले दो तीन दिनों तक प्रदेश में मानसून सक्रिय रहेगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। राज्य शासन द्वारा भारतदास बैरागी अध्यक्ष महर्षि पतंजलि संस्कृत संस्थान को मध्यप्रदेश के राज्य मंत्री का दर्जा दिया गया है। राज्य शासन द्वारा कोविड 19 महामारी की रोकथाम और बचाव के संबंध में प्रदेश के शासकीय कार्यालयों के कार्य दिवस सप्ताह में पांच दिन सोमवार से शुक्रवार तक रखने का आदेश अब 31 जुलाई तक प्रभावशील रहेगा। पूर्व में यह आदेश 31 जुलाई तक के लिए लागू किया गया था।
गृहमंत्री नरोत्तम मिश्रा ने निवास कार्यालय पर गुरुवार को चार आरक्षकों को कार्यवाहक प्रधान आरक्षक के पद पर पदोन्नत होने पर सम्मानित किया और परिवहन और राजस्व मंत्री ने बताया कि कोरोना वायरस के व्यापक संक्रमण पर प्रभावी रोकथाम के दृष्टिगत और लोकहित में महाराष्ट्र राज्य की सीमा पर 28 जुलाई 2021 तक की अवधि के लिए यात्री बसों के प्रवेश को स्थगित किया गया है। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। अंत में एक अपील, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।